हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, जो हमसे टकराएगा वो चूर चूर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी पर सीधा निशाना साधा है और भाजपा पर धार्मिक भावना भटकाने का आरोप लगा है। ममता बनर्जी ने एक नारा भी दिया है। उन्होंने कहा है कि जो हमसे टकराएगा वो चूर चूर हो जाएगा। इसे ममता बनर्जी ने अपना नारा बताया है। ममता बनर्जी ने कलकत्ता में रेड रोड पर ईद की नमाज के बाद मुसलमानों को संबोधित करते हुए कहा है कि उनकी लड़ाई में वे साथ दें। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि त्याग का नाम है हिंदू, ईमान का नाम है मुस्लिम, प्यार का नाम है ईसाई, सिखों का नाम है बलिदान। ये है हमारा प्यारा हिंदुस्तान, इसकी रक्षा हम लोग करेंगे। जो हमसे टकराएगा वो चूर चूर हो जाएगा, ये हमारा स्लोगन है। जी हाँ दोस्तों, ममता बनर्जी ने कहा है कि डरने की बात नहीं है, मुद्दई लाख बुरा चाहे वो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। कई बार जब सूरज उगता है तो उसकी किरणें बहुत चुभती है, लेकिन धीरे धीरे वो शांत हो जाता है। डरे नहीं, जिसकी तेजी से वे ईवीएम को कैप्चर कर रहे हैं उतनी ही तेजी से वे चले भी जाएंगे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद पश्चिम बंगाल में राजनीतिक उथल पुथल बहुत बढ़ गई। चुनावी नतीजों से उत्साहित भारतीय जनता पार्टी तेजी से अपना जनाधार बढ़ाने में लगी हुई है, जबकि ममता बनर्जी ने जनाधार को बचाने की कोशिश में लगी हुई है। पश्चिम बंगाल में कुल लोकसभा सीटें बयालीस है, इसमें भाजपा को अट्ठारह सीटें और जबकि ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस को बाईस सीटें पर जीत मिली है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दुनिया भर में 5G लॉन्च होने से पहले ही सैमसंग ने की 6G की तैयारी। जी हां दोस्तों, दक्षिण कोरियाई टेक्नोलॉजी कंपनी सैमसंग ने दुनिया भर में 5G सेवा से पूरी तरीके से शुरू होने से पहले ही 6G की तैयारी कर ली है। सैमसंग ने सियोल में 6G मोबाइल नेटवर्क के विकास के लिए नया रिसोर्स सेटअप ओपन कर दिया है। खास बात यह है कि कंपनी के अधिकारी ने यह बताया है कि कंपनी का रिसर्च और development firm Samsung research advance cellular तकनीकी के विकास के लिए काम करता है। सैमसंग रिसर्च ने 6G नेटवर्क के डेवलपमेंट के लिए नई टीम का गठन कर दिया है। इस समय दुनिया भर में 4G LTE main stream communication technology के तौर पर काम कर रहा है। कोरियाई मीडिया के रिपोर्ट के मुताबिक माने तो 5G सेवा को लेकर के कुछ देशों में ही रोल आउट किया गया है और अभी तक शुरुआती स्टेज में है। ऐसे में सैमसंग का 6G तकनीकी का काम कंपनी दूरगामी तकनीकी और बिजनेस प्लान का हिस्सा है। सैमसंग ने ही दुनिया भर का पहला 5G smartphone Galaxy S ten five G special अप्रैल में लॉन्च किया। 5G का इस्तेमाल कई तरीके के संचार तंत्र व्यवस्था को उत्कृष्ट करने के लिए किया जा सकता है, जैसे कि सेल्फ एडवांटेज गाड़ियों, छोटे फैक्ट्री और इंटरनेट ऑफ थीम के लिए 5G तकनीकी का इस्तेमाल किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, विश्व हिंदू परिषद ने बुलाई बैठक, 18 महीने में राम मंदिर का निर्माण शुरू करने का दावा। जी हाँ दोस्तों, अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए अभियान में सबसे आगे रहा विश्व हिंदू परिषद वीएचपी अब एक्शन मोड में आ गया है। परिषद ने इस मुद्दे पर चर्चा के लिए इस महीने में आखिर में अपने शीर्ष नेताओं की बैठक बुलाई है। वीएचपी का दावा है कि इस परियोजना पर डेढ़ साल में काम शुरू कर दिया जाएगा। विहिप के कार्यकारी अध्यक्ष आलोक कुमार ने स्पष्ट कर दिया है कि उनका संगठन राम मंदिर निर्माण पर अनिश्चित काल तक इंतजार नहीं कर सकता है और संगठन ने एनडीए सरकार के दूसरे कार्यकाल के पहले महीने के भीतर ही नरेंद्र मोदी सरकार को उनके वादों के बारे में याद दिलाने का फैसला किया है। उन्होंने कहा है कि एक बात स्पष्ट है, विहिप दो मुद्दे पर समझौता नहीं करेगी। पहला, भगवान राम के जन्म स्थल पर सिर्फ मंदिर बनेगा और दूसरा, अयोध्या की सांस्कृतिक सीमाओं के भीतर कोई मस्जिद नहीं हो सकती है। कुमार ने कहा है कि विहिप के मार्गदर्शन समिति इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए 19 और 20 जून को हरिद्वार में बैठक करेगी और एक प्रस्ताव पारित करेगी जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सौंप दिया जाएगा। वीएचपी नेता ने कहा है कि हम एक प्रस्ताव पारित करेंगे और इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दे देंगे और हम उन्हें याद दिलाएंगे कि उनके घोषणा पत्र में राम मंदिर निर्माण का दावा भी किया गया है। आपको बता दें कि अयोध्या में एक भव्य राम मंदिर का निर्माण भाजपा के एजेंडे के शीर्ष मुद्दों में से एक रहा है। लोकसभा चुनाव के बीच पार्टी के सभी घोषणा पत्र में इनका उल्लेख किया गया है। प्रधानमंत्री ने साथ ही यह भी सुनिश्चित किया है कि सरकार न्यायिक प्रक्रिया में परिणाम का इंतजार करेगी। यह मामला वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय के विचाराधीन है। इसे हाल में ही सभी हित धाराओं के बाद करने और 15 अगस्त की एक रिपोर्ट देने के लिए वर्तमान कारों के तीन सदस्यों समिति नियुक्त करेगी। विहिप नेता ने साथ ही यह भी कहा है कि चूंकि सरकार में बस कुछ दिन पहले कार्यभार संभाला है, यह थोड़ा धैर्य रखने की जरूरत होगी। इस बात का जिक्र करते हुए कुछ लोग को मानना है कि राम मंदिर का इंतजार तीन दशकों से हो रहा है, जिसमें नरेंद्र मोदी सरकार ने पहले कार्यकाल में पांच वर्ष में भी शामिल हो गया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, चीन ने पहली बार समुद्र में लॉन्च किया रॉकेट, अंतरिक्ष में भेजे गए कई उपग्रह। जी हाँ दोस्तों, दुनिया में सबसे ताकतवर देश बनने की महत्वाकांक्षा रखने वाले चीन ने अपने ताकत में इजाफा करते हुए पहली बार सफलतापूर्वक जहाज से समुद्र में रॉकेट लॉन्च किया है। आपको बता दें कि यह कदम उसके महत्वाकांक्षी अंतरिक्ष कार्यक्रम का हिस्सा है। इससे पहले हालिया वर्षों में चीन ने अपने अंतरिक्ष कार्यक्रम को उच्च सर्वोच्च बनाया है, क्योंकि वह अमेरिका के बराबर पहुंचना चाहता है और 2030 तक अंतरिक्ष ताकत के रूप में खुद को स्थापित करना चाहता है। बीजिंग में अगले साल अपने स्वयं के मानवयुक्त अंतरिक्ष सैटेलाइट का निर्माण करने की योजना बना रहा है। हालांकि चीन का कहना है कि उसकी महत्वाकांक्षा पूरी तरीके से शांतिपूर्ण है। आपको बता दें कि 27 मार्च को Bharat ने अंतरिक्ष में उपग्रह रोधी मिसाइल परीक्षण मिशन शक्ति का परीक्षण करके चीन को निशाना बनाया था। मिशन शक्ति के तहत Bharat में सफलतापूर्वक अपनी ए सेट क्षमताओं पर परीक्षण करने के लिए अपने खुद को उपग्रहों में से एक को नष्ट कर दिया था। अमेरिका ने Bharat के इस कार्यक्रम का समर्थन भी किया था। मिशन शक्ति के जरिए उपग्रह रोधी मिसाइल परीक्षण क्षमताएं, हालांकि उसके लिए Bharat का बचाव करते हुए उन्होंने कहा था कि Bharat अंतरिक्ष में पेश आ रहे खतरों से चिंतित है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बदलने वाला है जम्मू कश्मीर का नक्शा, मोदी शाह का मास्टर प्लान तैयार है। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री amit shah का एक्शन मोड में है। खास करके amit shah ने गृह मंत्रालय का चार्ज संभालते ही मिशन कश्मीर पर काम शुरू कर दिया है और बैठकों का दौर जारी है। मकसद न सिर्फ सरहद पार से आने वाले आतंकवादियों का खत्म करना है, बल्कि कश्मीर की गोदी में बैठकर के आतंकवादियों को पालने वालों को भी अब खैर नहीं है। इस सब के बीच जम्मू कश्मीर पर मोदी सरकार एक और बड़ा फैसला कर सकती है। आपको बता दें कि पिछले चार दिनों से जम्मू कश्मीर पर ताबड़तोड़ बैठकों के बाद यह साफ हो गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार के नंबर दो यानी गृह मंत्री amit shah के तरकस का पहला तीर चलने वाला है। जम्मू कश्मीर को लेकर के मोदी और शाह का मास्टर प्लान तैयार है। बड़ी खबर यह है कि मोदी अब जम्मू कश्मीर के विधानसभा सीटों के परिसीमन पर विचार कर रही है। उसके लिए गृह मंत्रालय में एक परिसीमन कमीशन बनाया गया है। इस खबर से ही जम्मू कश्मीर में बीजेपी नेताओं का जोश हाई पर है। जम्मू कश्मीर में मुकाबले काफी बहुत बड़ा है, लेकिन विधानसभा सीटों की संख्या कम है। 111 सीटों वाली विधानसभा में सिर्फ सतासी पर चुनाव होते हैं, जिसमें से कश्मीर में सबसे ज्यादा छियालीस, जम्मू में सैंतीस, जबकि लद्दाख में चार सीटें हैं। अगर परिसीमन हुआ तो पीओके के लिए खाली पड़ी 24 सीटों पर भी जम्मू कश्मीर में यह जुड़ जाएगी। आपको बता दें कि अब बीजेपी को लगता है कि ऐसे होने पर जम्मू कश्मीर में पहले ही मजबूत पार्टी का दबदबा और बढ़ जाएगा। हालांकि इस पर भरे पूर्व मुख्यमंत्री और पीपुल डेमोक्रेटिक पार्टी के अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती का पारा चढ़ गया है। आपको बता दें कि उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि जम्मू और कश्मीर में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों का नक्शा फिर से खींचने की योजना के बारे में सुनकर के मैं बहुत ज्यादा परेशान हूं। ट्वीट करके उन्होंने कहा है कि जबरन सरहदबंदी साफ तौर पर सांप्रदायिक नजरिए से एक और जज्बाती बांटने की कोशिश कर रही है। आपको बता दें कि मिशन कश्मीर के तहत मोदी और शाह की सबसे बड़ी चुनौती है कि आतंकवादियों से निपटने और उसे लेकर के भी बहुत बड़ा फिक्स एजेंडा तैयार है। खास करके गृह मंत्री का पद संभालने के बाद amit shah फुल प्रूफ में आ गए। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, राजस्थान में सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की उठी मांग, कांग्रेस विधायक ने कहा गहलोत दे इस्तीफा। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव में राजस्थान में कांग्रेस को मिली करारी हार के बाद राज्य सरकार में नेतृत्व परिवर्तन करने की मांग उठने लगी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के बीच गुटबाजी सामने आने लगी है। राज्य में कांग्रेस विधायक पी आर मीणा ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को हटा करके सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाए जाने की मांग दे दिया है। आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि सचिन पायलट को ही मुख्यमंत्री बनाए जाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव में हार की सबसे बड़ी वजह सचिन पायलट को मुख्यमंत्री न बनाए जाना है और इस हार की जिम्मेदारी प्रदेश के मुख्यमंत्री यानी अशोक गहलोत की होनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री विधायकों की बात नहीं सुनते हैं, राज्य का मुख्यमंत्री अब युवा चेहरा होना चाहिए। आपको बता दें कि अशोक गहलोत ने जोधपुर सीट पर अपने बेटे की हार की जिम्मेदारी सचिन पायलट को लेने के लिए कहा था और अब सचिन पायलट के समर्थकों की तरफ से इस तरीके का बयान आना साफ संकेत देता है कि प्रदेश में कांग्रेस नेतृत्व के बीच गुटबाजी चरम पर है और सचिन पायलट गुट के विधायक उसके मुख्यमंत्री बनाए जाने की मांग करने लगे हैं।
हाँ दोस्तों,
तो अगली बड़ी खबर है, सपा बसपा गठबंधन टूटने के एक दिन बाद अखिलेश यादव ने दे दिया बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव से पहले बने सपा बसपा गठबंधन ने फिलहाल खत्म होने के संकेत देते हुए दोनों दलों ने उत्तर प्रदेश में विधानसभा के कुछ सीटों पर होने वाले उपचुनाव को अपने बलबूते पर लड़ने की घोषणा कर दी है। इस ऐलान के बाद एक बार फिर से सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा है कि कभी-कभी आप परीक्षणों में सफल नहीं होते हैं, लेकिन आपको कमजोरियों के बारे में पता चलता है।
मायावती जी के लिए मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि मेरे सम्मान उनका सम्मान है, मैं अभी भी यही कहता हूं। जहां तक गठबंधन या अकेले लड़ने की बात है, राजनीतिक रास्ते सभी के लिए खुले हुए हैं। अगर हम अकेले चुनाव लड़ रहे हैं और मैं पार्टी के सभी नेताओं के साथ चर्चा करूंगा कि भावी रणनीति क्या होगी और इसके लिए क्या करना चाहिए। आपको बता दें कि बसपा प्रमुख ने हालांकि भविष्य में सपा के साथ फिर से गठबंधन के विकल्प को खुला रखते हुए कहा है कि अभी हमारा कोई ब्रेकअप नहीं हुआ है। वहीं सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने सभी राह अलग अलग करने का संकेत देते हुए अगर रास्ते अलग अलग हैं तो उसका मैं स्वागत करता हूं।